असलाम नेकुम मायोटूब फैमिल अंप्रिंस आज हम बनाना सीखेंगे बहुत ही आसान तरीके से ये निम्बू काचार जो कि इसे दादी नानी कहते थे कि ये निम्बू काचार पेट के लिए सो दवाओं की एक दवा है तो चलिए इसे देखते हैं कैसे बनाते हैं तो उसक कर अच्छी तरह कट कर लेंगे दो दुगड़े में ये मैंने एक के जी निम्बू ली है आप चाहे तो कॉंटिटी कम कर सकते हो दोने के बाद इसका पानी अच्छी तरह सुखा ले उसके बाद ही इसे काटे अब यहां पे लेंगे एक कांच का जार कांच के जार में ही ये निम्बू का अचार बनाए इससे इसका रिजल बहुत अच्छा आता है और बहुत ही जल्दी ये निम्बू का अचार तैयार होता है तो सारे निम्बू कांच के जार में डाल देंगे और यहां पे देखें मैंने पानी लिए इससे बॉयल करकर अच्छी तरह ठंडी कर ले उसके बाद ही इसे इस्तेमाल करें पानी को बॉयल करना जरूरी है तो हमने एक केजी नीमबू लीती तो पानी देड़ लिटर लेंगे क्योंकि नीमबू पानी में अच्छी तरह डूप जानी चाहिए इतना पानी हमें बॉयल करना है तो यहां पे मैंने देड़ लिटर पानी इसमें एड़ की है जब यह नीमबू गलेगी तब यह इसका पानी का कलर चेंज हो जाएगा और यह फूल कर बहुत बड़े साइज में हो जाएगी अब इसमें एड़ करेंगे नमक नमक के कौंटिटी हमें जादा देनी है क्यूंकि इससे जो आचार है ना वो बहुत लंबे समय तक अच्छे रहती है टिकी रहती है तो यहां पे मैंने देखें सेंधा नमक यूज की है आप चाहें तो नॉर्मल नमक में ले सकते हैं तो नमक यहां पर मैंने 300 ग्राम एट की है इसकी कौंटिटी जादा ही रखनी है क्यूंकि इससे यह अचार बहुत दिनों तक सेफ रहते है तो अब इसे हमें देड़ से तुम मैने के लिए धूत में रखनी है तभी यह अचार परफिक्ट बनीगी बहुत अच्छी तरह गल जाएगी अभी आप देख रहे हो कि आज सारे नीमू उपर के और आ गये लेकिन जैसे जैसे यह गले गी ना वैसे वैसे यह नीमू सारे नीचे चले जाएगे और यह पानी का कलर ना बिल्कुल चेंज हो जाएगा अभी मैं आपको दिखाती हूं कि मैंने पिछले साल ही य आपको इस तरह से दिखेगा देखेजिए इस तरह से यह नीमू का अचार बनकर तργेज तब हमारे नानी अम्मात सब कहते हैं इस तो आप इससे चार को बनाएं और बहुत सारे इसके फायदे उठाएं